om namah shivaya. दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel Bhakti Ki Murti में स्वागत है। आज मैं महाशिवरात्रि का पर्व और उसकी विधि लेकर आई हूँ। हमारे हिंदू धर्म के लोग महाशिवरात्रि को एक बड़ा त्योहार मानते हैं। वैसे तो मास में बारह शिवरात्रि होती हैं, लेकिन falgun Maas ki शिवरात्रि को विशेष महत्व दिया जाता है। यह त्योहार falgun Maas के krishn paksh chaturdashi तिथि को मनाया जाता है। इसे भगवान भोलेनाथ की पूजा को विधि विधान से किया जाता है और व्रत भी रखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि महाशिवरात्रि पर जो शिव भक्त व्रत रखते हैं और पूरा दिन शिव की आराधना में लीन रहते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। हिंदू धर्म में भगवान शिव की सबसे ज्यादा पूजा होती है। भगवान शिव ऐसे भगवान हैं जो जल्दी ही प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान शिव पर मात्र एक लोटा जल चढ़ाने और कुछ बेलपत्र अर्पित करने से ही वो प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान शिव की पूजा चार प्रहर में करने का विधान है। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर पूजा का संकल्प ले लें। उसके बाद शिव मंदिर में जाएं और मन में भगवान शिव व माता पार्वती का ध्यान करते हुए जलाभिषेक करें और मंत्रों का जाप करें। भगवान को स्नान कराते समय पहले चंदन का लेप लगाकर पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। लोटे में पानी या दूध भरकर ऊपर से बेलपत्र, आक, धतूरे के फूल, चावल आदि डालकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। उसके बाद दीपक को जलाएं और कपूर, धूप आदि जलाएं। फिर om namah shivaya का जाप करें। रात में बारह बजे के बाद भगवान शिव का पूजन अवश्य करें और रुद्राभिषेक भी करें। शिव परिवार के दर्शन करें। इससे संपूर्ण पारिवारिक सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। यदि आप मंदिर नहीं जा सकते तो घर पर ही रहकर शिव का ध्यान करें। आसन पर बैठें, संकल्प लें और भगवान भोलेनाथ को पंचामृत से स्नान कराएं। फिर वस्त्र चढ़ाएं, जनेऊ चढ़ाएं, फिर सुगंध, इत्र, अक्षत, पुष्पमाला, बिल्व पत्र चढ़ाएं और फिर विविध प्रकार के फल चढ़ाएं, धूप दीप जलाएं, फिर भोलेनाथ को नैवेद्य लगाएं, फिर आरती करें। इसके बाद क्षमा याचना करें कि हे भगवान, हमारे से पूजा में कोई कमी हुई हो या भूल से कोई गलती हुई हो तो हमें क्षमा करें। om namah shivaya.